आज की पूरी वर्कशॉप का जो लुब्बे लुबाब है, आई नो आप में से काफ़ी लोगों के सर भी दुख रहे होंगे। तकरीबन आप ऑब्वियसली तीन बजे से बैठे हैं, छः घंटे हो गए हैं, लैपटॉप पीसी के सामने बैठे हैं। ऑब्वियसली अगर आपको सीरीज देख रहे होते तो सर ना दुखते, लेकिन अब दुख रहे होंगे, but it's fine, no problem. सीखने के लिए हमारे सर दुखते हैं। लेकिन मैं एक बात बता दूं आपको कि दुनिया में कुछ चंद तादाद होती है लोगों की जो सीखने के लिए तगोदो करते हैं। बाकी लोग ऐसे होते हैं जो यही कहते हैं कि डिग्री मिल गई चलो नौकरी करो, दैट्स इट। जैसे पाकिस्तान में होता है कि भाई सरकारी नौकरी है, नौ बजे जाना है, तीन बजे घर, और ऊपर से पर्क्स क्या बताते हैं, वो तो करना कुछ नहीं पैना। सो वो सारी चीज़ें एक साइड पे, लेकिन हम रिसर्चर कम्युनिटी का एक ही गोल होता है कि यार कुछ नया सीख के कुछ डिफरेंट करना, इनोवेट करना, क्रिएट करना। आज हम क्रिएट वाले लफ्ज से ही स्टार्ट करते हैं इस एक लेक्चर के अंदर, एंड वी विल सी के फ्रॉम ए टू जी अपना आर्टिकल कैसे मेंटेन करना है। I am talking about review article, ठीक है। रिसर्च आर्टिकल डिपेंड करता है आपके रिजल्ट्स कैसे हैं और बाकी चीजें कैसी हैं। Now we will talk about review article A to Z, ठीक है। लेआउट बनाने से लेके टाइटल से लेके हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन आपको कुछ नॉलेज होना जरूरी है। नॉलेज क्या है? आपकी डोमेन का, जिसके ऊपर आपने काम करना, ठीक है। मैं बाकी सारी चीजों को एक ग्रुप में डाल देता हूं ताकि जब हमें जब हमें इनकी जरूरत पड़े तभी हम यूज करें। टूल्स, ये मजा है गूगल क्रोम का, अगर आपको नहीं पता तो आप ग्रुप बाय कर सकते हैं उन्हें, ये चेक करें, ठीक है। ओके, मैंने चैट जीपीटी खोला हुआ है, अगर किसी के पास चैट जीपीटी नहीं है तो आप परप्लेक्सिटी ओपन कर लें, ठीक है। So don't worry about that. मैं चैट जीपीटी फोर को यूज करूंगा और मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर परप्लेक्सिटी भी नहीं चल रहा तो बिंग एआई यूज कर लें। By the way Bing AI का बाकायदा एक्सटेंशन भी मौजूद है यहाँ पे, मैंने यहाँ पे इंस्टॉल भी की हुई है, दिस वन बिंग एआई। और ये ऊपर क्यों नहीं आ रही मेरे पास, बिंग एआई ये वाली, ये एक्सटेंशन मेरे पास यहीं पे मैंने कर ली है। गूगल क्रोम के अंदर आप यूज कर सकते हैं इसे, तो एज पे जाने की जरूरत नहीं है बिंग एआई की। तो आप यहाँ पे भी लिख के पूछ सकते हैं जो मैं वहां पे पूछ रहा हूँ, and then we will start. मैं चैट जीपीटी से क्यों पूछ रहा हूँ? क्योंकि मैं इसके अंदर बिंग एआई को यूज करने वाला हूँ, ठीक है। लेट्स मेक, मुझे जो मेन चीज अपने पास रखनी है वो है जनाब मेरे आर्टिकल के कीवर्ड्स, कि मैं किस चीज पे Review Article लिखना चाह रहा हूँ, ठीक है। किस चीज पे मैंने Review Article लिखना है। जो स्टार्ट का सेशन था हमें कीवर्ड्स याद होने चाहिए, right. Let's tell this GPT algorithm के मैं क्या करना चाहता हूं और मेरा गोल क्या है, और इससे बातें करते हैं आप, राइट जी।
हे चैट जीपीटी, अब हमने ह्यूमनली बातें करनी है इसके साथ। Hey ChatGPT, I want to write a review paper या article on the following topic. अब कोटेशन मार्क्स यूज करके टॉपिक के एग्जैक्ट लफ्जों में बताएं। Use of data science and machine learning tools in agriculture. आपने अपना बताना है, मैं सिर्फ अपना इस वजह से लिख रहा हूं क्योंकि स्टार्ट से एक एग्जांपल लेके मैं चला हुआ, आपने अपनी एग्जांपल पे बात करनी। Use of data science and machine learning tools in agriculture, ठीक है, and it's their importance and limitations. मैंने उसे बताया कि hey ChatGPT, I want to write, I want to write a review paper on the following topic. मैंने टॉपिक का नाम बता दिया, मेरे कीवर्ड्स हैं data science, machine learning, agriculture and their importance, their importance and limitations. I, इसके बाद मैं फुल स्टॉप लगाता हूँ। I want to write this article, this research, oh sorry, review paper having 5000 words only लिख देना साथ, ताकि इससे आगे ना जाए। As, as you are an expert in this, in these fields, as you are an expert in, मैं कहूँगा the following fields. अब ये मैंने क्यों लिखा है, मैं उसको इस वजह से ये बता रहा हूं कि तुम फॉलोइंग फील्ड्स के अंदर एक्सपर्ट हो, क्योंकि ये उस डोमेन नॉलेज के सारे डेटा को सर्च मारेगा, चैट जीपीटी मारेगी या मारेगा जो भी है, ठीक है। And then we will write कौन सा field, data science comma machine learning comma agricultural science comma precision, जो भी मुझे पता है, मेरे अपने फील्ड की सब फील्ड्स भी मुझे पता होंगी ना, आपको अपनी पता होंगी, environmental sciences, and then I would say biology, evolution, fertilizers, pollution, heavy metal pollution, etcetera. तो मैंने ये फॉलोइंग फील्ड्स का उसको बता दिया कि तुम एक्सपर्ट, ठीक है। अब मैं उसे फर्दर बताऊंगा दोबारा एंटर मार के, please create an outline for that, for the, please create an outline for me to write the review article. कितने दिनों में लिखना चाहते हैं आप, उसका आपने बताना है। मैं यहाँ पे कहता हूँ आर्टिकल इन सेवन डेज, ठीक है, just to be on on real time basis, मैं एक दिन में भी लिख सकता हूँ। अब यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं ना, वो बेसिकली हम उसको बता रहे हैं कि तुमने कौन सा रोल प्ले करना है, कि तुमने एज ए टीचर बनना है, एज ए स्टूडेंट बनना है, क्या बताना है मुझे। In seven days please create an outline for me to write the review article in seven days having following points in mind. पहला पॉइंट क्या है जी, कि आपका एब्स्ट्रैक्ट शुड बी, बल्कि नहीं, हम इसको इधर तक रखते हैं, फिर बाद में इससे बात करते हैं। सेवन डेज तक मैं इसको कॉपी कर रहा हूं और ये मैं चैट में आपको भी भेज रहा हूं, आप इसकी तरफ देख के भी अपना जो बना सकते हैं प्रॉम्प्ट। लेट्स सी। और अक्सर औकात ये कह देगा रिस्पॉन्डिंग, नॉट रिस्पॉन्डिंग या डूइंग समथिंग। चेक कीजिएगा आप, और बिलीव मी ये आपको इतनी ज़बरदस्त आउटलाइन देगा। ज़ाहिर बात है पहली ट्राई में बिल्कुल फाइनलाइज आउटलाइन नहीं मिलनी, you have to tweak that, लेकिन ये आपको इवन वर्ड लिमिट भी बता रहा है कि कैसे लिखना है, कि आपके पांच हजार फाइनल हों, और वो साथ में बता रहा है this is a rough sketch, depending on the sources you find the direction your research takes may need an adjustment in the outline. Obviously जब पहला ड्राफ्ट हम बनाते हैं वो छोटा ही होता है। मैं जो टेक्स्ट है आपको भेजा है ये मैं आपको व्हाट्सएप के अंदर भी भेज देता हूँ। बाय द वे इस वजह से मैं कह रहा था साथ साथ लिखते जाएं। अब आप देखिएगा, सबसे पहले उसने बोला है कि एब्स्ट्रैक्ट लिखो, वो इतना होना चाहिए। तो आपको पता है कि एब्स्ट्रैक्ट तो एंड पे आता है, तो हमने एब्स्ट्रैक्ट की बात अभी करनी ही नहीं, ठीक है। फिर हमने इंट्रोडक्शन लिखना है। Introduction should have explanation of the importance of the topic, कि क्यों जरूरी है ये। Then overview of the current state and data science and machine learning in agriculture. Then हमने देना है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द रिव्यू। ऐसे ही है।
फिर आपने देखना बैकग्राउंड, यानी कि ब्रीफ हिस्ट्री बतानी है कि data science and machine learning कब स्टार्ट हुई एग्रीकल्चर में। फिर आपने बताने हैं की कॉन्सेप्ट्स, फिर आपने बताने हैं brief discussion on the rise of precision agriculture, क्योंकि मैंने ये भी उसको बताया था पॉइंट में। And then data science and machine learning tools in agriculture कौन कौन से हैं वो बताया यहाँ पे। And then you will see importance of data science and machine learning in agriculture, then so on and so forth. आपके पास लिमिटेशन है, फ्यूचर है एंड कंक्लूजन। यार ये आउटलाइन आपको विद इन फ्यू सेकेंड्स मिली है, within few seconds. Still you can tweak this outline. कैसे? अब देखिएगा, can you make it interesting for the audience, uh, for the readers as they are experts in my field, as they are expert in agricultural sciences. Check कीजिएगा, अब वो उसको एडजस्ट करने बैठ जाएगा, क्योंकि मैंने उसे बता ये दिया है कि ये मैं एग्रीकल्चर साइंसेज वालों के लिए लिख रहा हूँ जिनको मशीन लर्निंग का नहीं पता। बेसिकली ये मैंने बताया उसे, तो वो क्या करेगा, उन कॉन्सेप्ट्स को और भी अच्छे तरीके से डिफाइन करेगा। So you can tweak it according to your keyword. आप अगर साथ साथ करते जाएंगे अपने कीवर्ड्स को या पॉइंट लिखते जाएंगे, it will be really helpful for you. ये देख रहे हैं आप, और उसने वो पांच हजार की माइंड में रखी हुई है बात, अगर आप गौर करें। उसने ये भी बता दिया कि क्रिटिकल एनालिसिस आपने करना है, राइट? समझ आई बात की? अब देखिएगा, गौर कीजिएगा, convert that into a table table. Let's see क्या करता है ये। ले जनाब, टेबुलेटेड फॉर्म में आपके पास पूरी डिटेल आने वाली है, जो एक पेपर पे प्रिंट करके आप रख सकते हैं अपने पास। And it it will be working really greatly in the end, you will see. Chat GPT four आपका टाइम लेगा, बट इसकी quality of answering is much better. और वेब ब्राउजिंग मैं यूज कर रहा हूँ, मतलब करंटली जितना डेटा अवेलेबल है ना ऑनलाइन, ये उसको एनालाइज कर रहा है, ठीक है, कीप इन माइंड। यहाँ पे आप सॉरी सॉरी यहाँ पे आप जाके यहाँ पे एकेडमिक को चूज करेंगे परप्लेक्सिटी के अंदर, जीपीटी के अंदर आप ऐसे ही रहने देंगे। अब मैं क्या करता हूँ, सेम चीज मैं परप्लेक्सिटी के अंदर भी सेव करता हूँ। लेट्स सी कि मेरे पास कौन सा डेटा आता है। ओके।
This is the tabulated form. अब अगला काम क्या है, मैंने ये करना है कि ये जो मेरे पास आउटलाइंस आई है ना एब्स्ट्रैक्ट की इंट्रोडक्शन की, आपने क्या करना है, इसको करना है कॉपी, इंट्रोडक्शन को कर लिया कॉपी, इंट्रोडक्शन वाली लाइन को यहां पे कहना है explain this further into bullet points. Let's see, इस तरीके से हमारे पास पूरी आउटलाइन बन जाएगी। ये इंट्रोडक्शन का जो पैराग्राफ है ये उसके सब पैराग्राफ्स बन रहे हैं या सब सेक्शंस बन रहे हैं। तो आपने पूरी लेआउट बना लेनी है सब सेक्शंस की उसके साथ, ठीक है। समझ आ रही बात की? Setting the stage, data science and machine learning क्या होती है, इमरजेंस इन एग्रीकल्चर, फिर यहाँ पे transformative potential and so on so forth बना लिया। अब हम चलने लगे हैं अगले काम के ऊपर, where one of the most important extensions will help us to work. मैं स्कोपस को बाहर लेके आता हूँ अपने पास टूल्स में, और यहाँ पे अब मैंने क्या करना है, data science and agriculture and machine learning, ये किया मैंने, सर्च किया मैंने, 99 डॉक्यूमेंट्स हैं इस पे, और मैंने क्या करना है, सिर्फ Review Articles निकाल लेने, सिर्फ इंग्लिश में review articles. Let me see where are those here. आप देखें इन ती-, तीन कीवर्ड्स पे अभी तक सिर्फ 10 Review Articles हैं। कितने? 10। अब आप चेक करें जो हमारे टॉपिक से मिलता जुलता है उसको हमने सेलेक्ट करना है यहां से, कोई भी हुआ वो। लेट्स सी, ये एक आ रहा है हमारे पास machine learning algorithm in real world. हम इसको फुल टेक्स्ट ऑप्शन की तरफ जाते हैं, यहां से ये आर्टिकल हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। I am just giving you an example again. अब हमने क्या करना है, जरा गौर कीजिएगा। हारपा डॉट ए आई के नाम से मैंने आपको एक एक्सटेंशन करवाई थी सुबह, हारपा डॉट ए आई।
ये वाली एक्सटेंशन टोटली फ्री है, एक रुपया नहीं देना पड़ेगा आपको, आपने सिर्फ ऐड करना है और इसको साइन अप कर लेना है। अब इस एक्सटेंशन का और भी मजा है, एक हमारे पास साई स्पेस की जो को पायलट थी वो, एक हारपा। अब आप देखिएगा मैं इस पेपर के ऊपर हूं, ठीक है। मैंने क्या करना है, इस पेपर का टाइटल क्या है, machine learning algorithms in real world application and research direction, यही है टाइटल जी इसका। अब मैंने कहना है यहां पे फॉरवर्ड स्लैश, जैसे मैं फॉरवर्ड स्लैश लगाऊंगा इस पे तो मेरे पास आ जाएगा कि आप क्या करना चाहते हैं इस, इस पूरे आर्टिकल के साथ। मैं कहता हूं मुझे यार समरी दे दो इसकी। मैंने समरी पे क्लिक किया, इस पूरे आर्टिकल की समरी आने लगी एंड बिलीव मी ये एक review article and you will see कि क्या होने लगा है। Now you have an idea कि इसके अंदर किस टॉपिक पे बात हुई है। ये चेक करें, ये सारे का सारा आइडिया है और ये पांच से छह दफा आपको डिफरेंट फॉर्मेट के अंदर समरी दे रहा है। Summarize the entire page content into list of key features. इस पूरे आर्टिकल में जो बात हुई है। अब आप क्या कर सकते हैं, अगर आपकी एक हेडिंग का नाम है, अगर आपकी हेडिंग का नाम है रियल वर्ल्ड के अंदर मशीन लर्निंग का यूज, आप ये समरी का कंटेंट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं वहां पे। समझ आई बात की? मैं आपको करके दिखाने लगा हूं। मैं यहां पे जाने लगा हूं अपने गूगल डॉक के ऊपर और यहां पे मैं एक नया डॉक ओपन करने लगा हूं। ये मैंने ओपन कर लिया, इसको मैं नाम देता हूं स्पीडी Review Article, ठीक है। अब यहाँ पे आप गौर कर रहे होंगे मेरे पास क्विल बोर्ड की एक्सटेंशन भी है साइड बार में और माइक्रोसॉफ्ट का जो एलटी था जो मैंने आपको बताया था कि ये लैंग्वेज टूल है, चेक करता है स्पेलिंग में कोई मिस्टेक है या नहीं, वो भी है। मैंने क्या करना है, अब मैंने ये वाली जो आउटलाइन है हमारी पहली, इसे कॉपी करना है और वहां पे पेस्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहां से मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी, यहां पे मैंने पेस्ट कर दिया, तो ये मेरे पास एक आउटलाइन बन गया कि मैंने करना क्या है, ठीक है। अब मैंने हर हेडिंग को बारी बारी यहाँ पे ऐड करते जाना है और उसको लिखते जाना है। एक बात याद रखिएगा, स्टार्ट में ही आपका फर्स्ट ड्राफ्ट कभी भी फाइनलाइज नहीं होता, तो जो भी चीज मिलती है आप उसको लिखते जाएंगे। मैंने अपनी पहली हेडिंग कोई भी बनानी है। अब फर्स्ट हेडिंग है मेरी जनाब role of ML in real, जो उसका टाइटल था, ये टाइटल मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद ये मेरे पास टाइटल आ गया। इसको मैं हेडिंग वन के इक्वल रख लेता हूँ like this. And now I can paste. ये जो समरी है ना इसकी, इसको मैं फर्दर अच्छे तरीके के साथ इसको बुलेट पॉइंट की बजाय मैं इसको कहता हूँ convert these bullet points into a paragraph. अब आप इसको कॉपी करते हैं, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ यू कैन अंडरस्टैंड कि ये ऐसे बता रहा है कि this the web page, web page title this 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 have this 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 onward and so forth. आप यहीं पे इसको चेंज कर सकते हैं। I want to write this paragraph into my review article, please convert the tone and style accordingly. Let's see. ये भी by the way beta version के अंदर है और आप चेक करें फौरन से उसकी टोन और पैराग्राफ की स्ट्रक्चर चेंज हो गई है। In the current era of fourth industrial revolution industry पूरे के पूरे पेपर की जिस्ट मेरे पास है इस वक्त। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं इसे, ठीक है। And now it makes a kind of sense कि जब भी हम इस बारे में बात करेंगे तो हमें पता है कि यहाँ पे जो बात चल रही है we are talking about machine learning का रियल लाइफ वर्ल्ड में यूज, ठीक है। ऑब्वियसली आपको बार बार पढ़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा कि पढ़े बगैर आप अपलोड कर देंगे जो स्टार्ट वाली बातें हैं। लेकिन अगर आप चेक करें ना, यहाँ पे इतना खूबसूरत तरीके से लिखा हुआ है, in the current era of fourth industrial revolution और industry four, the digital world is inundated with a vast amount of data, including Internet of Things data, cybersecurity data, mobile data, business data, social media data, and all of these things. Start से concept चल रहा है and at the end वो आपको दे, दे रहा है our review article aim to contribute understanding machine learning and all these things. अब इस तरह की चीजें आपने चेंज करनी है। कैसे चेंज करनी है कि आप किसी के Review Article से चीज ली है तो आपने इसको आवर Review Article को चेंज करके इसको एक सेंटेंस में कन्वर्ट करना है, किसी भी एक सेंटेंस के अंदर। So you have to do it either manually या आप AI Tool को भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं मोस्टली इन चीजों को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ क्योंकि ये हेडिंग का पार्ट नहीं है, तो हम इसको बाकायदा ऐसे ही रख लेते हैं। तो ये जो हमने टूल यूज किया है यहाँ पे समराइज करने के लिए, this is called harpa dot A I. ये भी एक बात की है मैंने हार्पा डॉट ए आई की। अब और चलते हैं, एक पेपर की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लगाएं, ठीक है। आप यहाँ पे करें कि rewrite, what should, what would you like to rewrite.
the last answer. अब उसने पूछा है कि जब आप रीराइट करना चाह रहे हैं किस स्टाइल में, किस टोन में, क्यों, किस वजह से करना चाह रहे हैं। अगर मैंने for example the last option मैंने यहाँ पे बोला है, अगर यहाँ पे उसको मैंने रीराइट करना है तो किस टोन में करना है, एक्सपैंड करना है, शॉर्टन करना है, फिक्स करनी है ग्रामर, सिंप्लीफाई करना है, complete, whatever I want to do. मैं इसको बोलता हूँ कि शॉर्टन करो, वही पैराग्राफ शॉर्टन फॉर्म में आपके पास आ गया। तो अगर आपको लेस टेक्स्ट चाहिए होगा तो आपके पास वो पैराग्राफ शॉर्टन फॉर्म में भी आ जाएगा। तो ये किस बेस पे हो रहा है? जब आप एनएलपी पढ़ते हैं, जिसको हम नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग बोलते हैं, हर एक वर्ड का एक स्टैटिस्टिकल इंपॉर्टेंस पैरामीटर दिया जाता है जिसको टीएफ आईडीएफ बोलते हैं, ठीक है। टोकनाइजेशन के बाद होता है, वो एक टर्म है मशीन लर्निंग के अंदर, उसकी बेस पे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को निकाल के उस पर पैराग्राफ बनाया जा रहा है। तो हमने पहले पूरे आर्टिकल को समराइज किया, फिर उसकी समरी ली। अब आप मुझे बताएं कि ये जो पैराग्राफ है इसमें हम इस साइटेशन को डाल सकते हैं ना इजीली, क्योंकि हमने इससे काम किया है, कि नहीं डाल सकते? मतलब ये वाला जो पैराग्राफ है, मैं इसको कॉपी करता हूं यहाँ से डीओआई इसका या साइट दिस आर्टिकल, यहाँ से मैं या तो डाउनलोड कर लूंगा या मैं इसी साइटेशन को जब मैं गूगल डॉक पे काम कर रहा होता हूँ मैं यहीं से कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं इसको जूम आउट करता हूँ और यहाँ पे इस हेडिंग का ऐड कमेंट करके मैं यहाँ पे इसको ना सेव करता जाता हूँ साथ साथ, ताकि एक दफा गूगल डॉक में मेरे पास चीजें सेव हों। At the end I will use EndNote और सारे के सारे रेफरेंस एक ही दफा सेट कर लिए जाते हैं। Otherwise you can also use an extension in Google Doc called SciVal, ठीक है, जो मेरे पास यहाँ पे नहीं है इंस्टॉल की हुई अभी, वो रेफरेंस मैनेजर के लिए होती है जिसको हम साई व्हील्स बोलते हैं, ठीक है। वो बेसिकली गूगल डॉक पे ही जो सिर्फ काम करते हैं उनके लिए है। For me my strategy is different, मैं सिर्फ ऐसे टेक्स्ट उठाता हूँ और उनको लिखता जाता हूँ, ठीक है। ये एक आर्टिकल की बात हुई है, सिर्फ एक आर्टिकल की बात हुई। Now we have to go and do the reverse engineering. SciSpace पे हम वापस जाते हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, लेआउट से एक एक हेडिंग करके उसके आर्टिकल्स निकालने हैं। समझ रहे हैं बात को? Like this. यहाँ पे इंट्रोडक्शन के अंदर हमने बताना था emergence of data science and machine learning within the broader narrative of agriculture advancements. अगर मैं इसको बोलूं, इसको मैं कॉपी करूं, बाय द वे यहाँ पे मैंने कॉपी किया है, मैं साई स्पेस पे जाता हूँ, एंटर करता हूँ, लेट्स सी क्या देता है ये मुझे।
Role of data science machine learning in health professionals, theoretical contribution, ठीक है। और यहाँ पे आ गया for well completion optimization, and there are many many other things as well. तो जो हमने वहां पे एग्रीकल्चरल एडवांसमेंट के अंदर डेटा Science का रोल देखना था वो तो नहीं आ रहा। So what we will do, हम we will remove one thing from here. Machine learning का रोल पक्की बात है क्रिमिनोलॉजी में आ गया है, बाकी फील्ड्स के अंदर आ गया। मैं कंट्रोल एफ करके एग्रीकल्चर लिखता हूँ, एग्रीकल्चर नहीं आया। So what else we can do, the emergence of precision agriculture मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, क्योंकि आपको अपनी डोमेन के बारे में पता होता है कि कौन सा कीवर्ड कैसे यूज हो रहा है। Principles and application of precision agriculture 2006 का है। I don't like this this much longer paper, तो मैं क्या करता हूँ लास्ट तीन साल के जो पेपर्स हैं उन्हें देखते हैं। ये आ गया जी हमारे पास smartphone application targeting precision agriculture practice a systematic review. मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसको ओपन किया, मैं साइड पे ले आया। तो इस तरह मैं इसको भी साइड पे ले आता हूँ ताकि मैं बारी बारी पेपर्स को यहाँ से निकालता जाऊँ, उनको ओपन करता जाऊँ। और आपको पता है कि को पायलट साई स्पेस का ऑलरेडी एक टूल है जो हमें यही काम करके देता है, ऐसा ही है ना। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिखता हूँ summarize the article in in less than 300 words. Either हम इस तरीके से काम कर सकते हैं और otherwise we can open this article DOI पे क्लिक करने के बाद और हार्पा डॉट ए आई का कमांड यूज कर सकते हैं, because harpa dot A I is much faster than this one. पता हमने इस, हमें इसने भी दी है समरी कि ये किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं, and then you will do the same thing again and again, और आप कॉपी पेस्ट करते जाएंगे यहाँ पे। एट द एंड आपका आर्टिकल जो है वो कदरे बेहतर हो जाएगा in first for first draft. अगर मैं यहाँ पे लिखूं summarize in summary, extended summary भी हम लिख सकते हैं। Let's see.
मैंने यहाँ पे लिखा है इसको समराइज ऐसे करो कि हम इसको अपने Review Article के अंदर लिख सकें, ठीक है। तो उसने उस तरीके से इसको समराइज कर दिया। You can always change the tone, you can do a lot of things, जो मैंने आपको पहले भी बताया। तो आप यहाँ पे क्लिक करें, आपको फॉरवर्ड स्लैश बताने दबाने की भी ज़रूरत नहीं है। रीराइट पे क्लिक करें और रीराइट पे जाने के बाद आप यहाँ पे what should we rewrite, previous answer, और आपने उसको शॉर्टन करना है। शॉर्टन करने के बाद आपको ये बिल्कुल ही शॉर्ट फॉर्म के अंदर आ जाएगा और आप इस रिव्यू के बारे में बता सकते हैं कि ये रिव्यू किस चीज़ को हाईलाइट कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक आर्टिकल की जिस्ट लेते हैं और ऑब्वियसली आपको कम से कम पचास से साठ आर्टिकल पढ़ने पड़ेंगे इस तरीके से, सारे के सारे नहीं, ये टूल्स के थ्रू, AI Tools के थ्रू आप उनकी समरीज लेते जाएंगे। समरी लेने के बाद इन्हें करेंगे कॉपी, कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे पेस्ट करते जाएंगे अपने पास। तो हर हेडिंग के हिसाब से आप आर्टिकल को निकालेंगे, उसका एक पैराग्राफ बनाएंगे। एट द एंड हमारे पास जो चीज़ आती है वो ये आती है कि हमने हर एक हेडिंग को फिनिश करना है यूजिंग AI Tools. साइज स्पेस पे जाना है, वहां से आर्टिकल सर्च करना है बेस्ड ऑन द कीवर्ड, उस आर्टिकल को ओपन करके हार्पा पे उसकी समरी लेनी है and then we have to paste the text here, ठीक है। So this is the best way to do it. दूसरी चीज ये है कि अगर आपके पास आर्टिकल ही नहीं आ रहे तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ कीवर्ड्स यहाँ पे लिखें। तो चेक करें आपके पास पेपर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। जो मेरे पास पहले पेपर नहीं आ रहे थे उसकी वजह यह थी मैं लॉन्ग टाइटल सर्च कर रहा था, शॉर्ट और कंसाइज रखेंगे तो फिर आ जाएगा, ठीक है। अब आप चेक करें, करें नॉट करें, चेक करें कि यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस में एक पेपर पब्लिश हुआ है विच इज एग्जैक्टली सिमिलर जो मैं लिखना चाह रहा हूँ। ऐसे ही है जी, वो है ना पब्लिश। ये जानबूझ के अभी मैंने एंड पे रखा हुआ था and now we are going to see that कि एक ही पेपर से आप पूरा पेपर कैसे बना सकते हैं। ये प्लांट बायोटेक्नोलॉजी जर्नल के अंदर है, जिन्होंने लिखा है वो अच्छे खासे नाम है इस फील्ड के अंदर, ठीक है, मशीन लर्निंग और बाकी टूल्स के अंदर। So what we are going to do, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और सबसे पहले इसकी समरी चेक करते हैं, एक्सटेंडेड समरी, और इसकी लेआउट भी देख लेते हैं यहीं से कि इन्होंने कौन सी लेआउट अपनाई है, हेडिंग्स कौन सी रखी हैं इन्होंने, and then how did they write it. और यूजुअली उन्होंने इसको शॉर्ट रिव्यू के अंदर लिखा हुआ है, ब्रीफ कम्युनिकेशन है, ये पूरा एक Review Article नहीं है, ये ब्रीफ कम्युनिकेशन है, ठीक है। सो इस वजह से it can help us as well. तो आप क्या कर सकते हैं, इसी के पूरे के पूरे सेंटेंस को आप चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे लिखूं फॉरवर्ड स्लैश रीराइट और इसको मैं बोलता हूं इंट्रोडक्शन को रीराइट करो, डन।
और यहाँ पे मैं कहता हूँ उसको एक्सपैंड करो। रीज़न क्या है, हमने क्यों एक्सपैंड करना है आपको भी पता है। ये जितना इंट्रोडक्शन लिखा हुआ था ना, ये सारे का सारा री रिटन फॉर्म के अंदर, एक्सपेंडेड फॉर्म के अंदर आ गया, ठीक है। और आप चेक करें कि इसके अंदर कुछ चीज़ें आपको सिमिलर भी मिलेंगी, कुछ डिफरेंट मिलेंगी, and it is still writing. और जैसे ये रुकेगा लिखना, उसके बाद हम इसको फिक्स ग्रामर करेंगे, फिर इसको एक और टूल में लेके जाएंगे जो इसे पैराफ्रेज करेगा या रिफ्रेज करेगा। And then you can actually choose six to seven review articles like this, और आपका एक Review Article उसमें से निकल सकता है विद इन अ डे। जो मैं कल बात, अ, सुबह बात कर रहा था, दोपहर की बात कर रहा था, शाम को पता नहीं क्या टाइम हो गया, but we were talking about that. कुछ समझ आ रही है कि बातें हवा हो रही हैं? मुझे ये बताते हैं, ये ना हो मैं अकेला बोल के बाद में थक जाऊं, आपके यहाँ की कितना है। ये एक्सपैंड कर रहा है, उसे मैं कुछ नहीं कर रहा, आप देखें वो लिखता जा रहा है, वो जैसे बटर स्कॉच खा के चला हुआ है, बस चलती जा रही, चलती जा रही, चलती जा रही, ठीक है। So this is how you play with the things. और harpa dot A I is one of the best tools मैं कहूंगा। अगर आप इसको फॉरवर्ड स्लैश क्लीन लिखेंगे, क्लियर लिखेंगे तो सारा क्लियर हो जाएगा, and you can restart wherever you left, ठीक है। अब चेक कीजिएगा एक और पावर इसकी, आपके अपने पेपर जो हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं अगेन आपको एक और एग्जाम्पल यहाँ पे देने लगा हूँ कि पेपर लिखने के बाद भी आप बहुत काम कर सकते हैं। जैसे कि हमारा ये वाला पेपर है, मैं इस पे आता हूँ, हार्पा डॉट ए आई पे वापस जाता हूँ, फॉरवर्ड स्लैश करता हूँ, कंपोज पे क्लिक करता हूँ, वो कहता है क्या बनाना है भाई, डीएम बनाना है, ट्वीट बनाना है, लिंक्डइन पोस्ट बनानी है, फेसबुक पोस्ट बनानी है, इंस्टा पोस्ट बनानी है, आर्टिकल बनाना है, प्रेस रिलीज बनानी है, जिनका क्वेश्चन था प्रेस रिलीज कैसे बनाई जाती है वो बनानी है, स्टोरी बनानी है, पोएम बनानी है, to do, meeting and agenda, करना क्या है। ये वो वाला जिन है जो बड़े वाला जिन है, वो पहले जितने टूल थे वो छोटे वाले जिन थे जो दही वगैरह मंगाने के, मंगवाने के लिए थे। मैं प्रेस रिलीज पे क्लिक करता हूँ, leave a blank and I will try to figure out. लो जनाब, an additional instruction style for me, keep in mind. आप इसको कह दें कि फॉर्मल स्टाइल, क्योंकि ये सवाल इस वजह से पूछ रहा है, उसको ये है कि मैं क्या करूं। उसने खुद ब खुद प्रेस रिलीज लिखना स्टार्ट कर दिया। ऑब्वियसली आपको पढ़ने की जरूरत है, उसको चेक करने की जरूरत है, और आपको पता है कि प्रेस रिलीज के एंड पे आपका ईमेल एड्रेस, फोन नंबर और बाकी चीजें आती हैं, then you have to write that. वो कहता है कि हाँ भाई और लिखूं या डन है। आप कहते हैं यार नहीं, शॉर्टन कर दो, बहुत बड़ी प्रेस रिलीज लिखती है, क्योंकि अखबार वालों ने मेरा फिर कह देना है कि ये न्यूज़ है या बाकी बा, बकिया हिस्सा सफ़ा नंबर आठ पे।
ठीक है, आप इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हैं, सिंप्लीफाई पे क्लिक कर दें। Remember we have to simplify everything in simple words. Believe me, ये जो टूल हम यूज कर रहे हैं ना, इस पे लोगों ने दिल करे पीएचडियाँ की हों जीपीटी के ऊपर कि कैसे बनना है, कैसे नहीं बनना, लैंग-, लार्ज लैंग्वेज मॉडल क्या होता है, और हम एक दिन में इतने टूल सीख रहे हैं। सो जाहिर बात है पूरे का पूरा नॉलेज तो हम नहीं ले सकते, but at the end we can do a lot of stuff जो यहाँ पे हमने देखा है। मैं आपको गाइड किया है आज कि किस तरीके से आप पावर ऑफ एआई को यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, ओके। एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आप क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं सीधा इससे डायरेक्टली। क्या पूछना चाहते हैं आप? आप कहते हैं कि what are the key takeaways. ये की टेक अवेज आपको मिल जाएंगे इस पूरे पेपर के, ठीक है, which is very helpful when you are citing somebody's paper, जब आप लिख रहे होते हैं पेपर। ठीक है, अगली बात, आप अल्टरनेटिव आर्टिकल्स यानी कि इसके ऑपोजिट्स भी चेक कर सकते हैं कि ये तो हो गया, और कौन सी चीजें हैं इससे रिलेटेड जो हमने काम किया यहाँ पे, मतलब उससे रिलेटेड चीजें जो डिफरेंट वे में हम यूज कर सकें। ठीक है, अब आप देखें वो इतना हैवी किस्म का मॉडल है, हमने यहाँ पे जो मटेरियल यूज किया था इस पेपर के अंदर, उसने उसके अल्टरनेटिव्स बताए हैं। समझ आई बात की? अब एक आइडिया ये है कि सेम काम अल्टरनेटिव पे आप अप्लाई करके लिख सकते हैं, यानी कि biological nitrification inhibitor, control is, there are some other things. ठीक है, and then you can do another thing which is summarize page into tweet. ये रहा जी आपका ट्वीट, लेकिन जाहिर बात है ये ट्वीट इतना अच्छा नहीं आया। So what we will do, we can do a lot of other things. अच्छा, एसईओ के बारे में किसी को पता है? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बारे में नहीं पता तो आप यहाँ से कीवर्ड्स कंपेटिटर आर्टिकल से भी निकाल सकते हैं और आप कीवर्ड रिपोर्ट भी बना सकते हैं, स्ट्रेटजी भी बना सकते हैं कि इसको अगर ब्लॉग में पेश करना है, ब्लॉग में लिखना है, तो आपका ब्लॉग गूगल में रैंक कैसे करेगा। ठीक है, and there are many other options. वो जो बेचारे एसईओ इंजीनियरिंग सीख रहे होते हैं वो थोड़ा सा फिर अब उनके लिए धचका है इस टूल के बाद। मार्केटिंग एंड एसईओ टिकटॉक के लिए, AI content detector, Fiverr gig बनाना है इससे, वो अपवर्क का कवर लेटर बनाना है, जॉब एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी चेक कर आपने चेक करनी है, फिर डिस्क्रिप्शन राइटर, मतलब इस एक टूल से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। ठीक है।
अच्छा जी, I know there are many things which I want to talk about, लेकिन wait a minute, Twitter is working. आपने स्केरी लैंग्वेज यूज करनी है वो भी कर सकते हैं, इट्स ए फन, राइट। तो जो वर्क फ्लो है मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ आप कैसे काम करना है आपने जब आपने एक Review Article को लिखना है और Literature Review पे सर्च करनी है या डिस्कशन में जानी है। सबसे पहला काम ये है कि आपने चैट जीपीटी पे जाना है और आपने क्रिएट करनी है अपनी लेआउट, ठीक है। अगर मैं इसी चीज को कॉपी करके ना बिंग एआई में डालूं तो मुझे इसका क्रिएटिव मोड ऑन करना पड़ेगा, तो ये मुझे और भी लेवल की इंफॉर्मेशन देगा जो चैट जीपीटी ने अभी तक नहीं दी, ठीक है। सबसे पहले हमने बना ली जनाब लेआउट। लेआउट बनाने के बाद, चलो इसको बाद में देखते हैं। लेआउट बनाने के बाद आपने वो हेडिंग्स गूगल डॉक पे ले आनी है। फिर एक एक हेडिंग को, डिटेल को, उसी लेआउट को यहाँ पे एक्सपैंड करना है। एक्सपैंड करने के बाद आपने उस टाइटल को साइज स्पेस में ले जाना है, वहां से आर्टिकल ढूंढ के हर एक हेडिंग का टेक्स्ट बनाना स्टार्ट कर देना है, जैसे मैंने समराइज करके और लेआउट की फॉर्म में आपको भी करके दिखाया। And then at the end आपके पास सारी हेडिंग्स लिखी जाएंगी, सारा टेक्स्ट लिखा जाएगा और आपके पास साइटेशंस भी आती जाएंगी। तो वो साइटेशंस एट द एंड आप ऐड कर सकते हैं। एक काम आपको मैनुअली करना पड़ेगा, वो काम क्या है जो मैंने आपको एलिसिट के अंदर दिखाया था, if you remember this one, कि ये पेपर है, इसकी समरी ये है और ये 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 टॉपिक के ऊपर काम कर रहा है, ठीक है। तो आप टेबल जो बनाते हैं ना, एक के रिसर्च आर्टिकल्स कितने पब्लिश हो गए हैं एक Review Article के अंदर जब डालते हैं आप, तो वो आप एलिसिट के थ्रू बना सकते हैं। सो एट द एंड आपका पेपर रेडी हो सकता है एक दिन के अंदर, but obviously I won't recommend कि आप इस एक दिन के अंदर इस काम को कर सकते हैं। तो आई वुड हाईली रिकमेंड कि अगर आप अपना टाइम लें और फिर इस पे काम करें, so it would be beneficial. मैं अब आपको यही आउटलाइन एक दफ़ा अपने हाथों से लिख के बता देता हूँ ताकि जो चीज़ें हैं आपको नहीं भी क्लियर तो उसके बारे में हम बात कर सकें। Just a minute.
ठीक है जी, जो Workflow है वो मैं आपको बताने लगा हूँ, और प्लीज़ साथ साथ अगर आप नोट करते जाएंगे तो आपके लिए beneficial, otherwise it's up to you. सबसे पहला काम है जनाब Review Article आपने लिखना है। पहली चीज़ ये है ड्राफ्ट योर लेआउट, ठीक है, जिसको हम आउटलाइन बोलते हैं। आउटलाइन कहाँ से आपने बनानी है? यहाँ पे टूल यूज होगा ChatGPT, Bing AI, Perplexity, इन तीनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और कोशिश करें GPT-4 को यूज करें। आपका प्रॉम्प्ट जो है वो जितना डिटेल्ड होगा उतना आपको वो ज्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन देगा, वरना उसने जनरलाइज कर देना, ठीक है। फिर अगला काम आपने ये करना है, मैं कलर चेंज करता जाऊंगा ताकि आपको क्लियर होता जाए। दूसरा काम ये करना है, copy and paste the final layout in Google Doc. वो इसलिए क्योंकि आप अगर स्विच ऑफ भी हो जाता है आपका पूरा इंटरनेट वगैरह, तो वो गूगल डॉक के ऊपर सारी चीजें सेव रहती हैं, ठीक है। फिर तीसरी चीज है एक्सपैंड, बल्कि इसका मैं कलर चेंज करता हूँ। यहां से आपने आना है इस चीज पे दोबारा, expand each heading into sub headings. Sub headings में आएंगे तो वो सब हेडिंग्स आपके पैराग्राफ्स होंगे बेसिकली, ठीक है। आपके पास वो सब हेडिंग का जब टाइटल आ गया ना, अब आपने क्या काम करना है, नंबर फोर इज, पहले तो इसको copy, uh, paragraphs, sub heading titles, और इसको फिर paste in Google Doc, right. Fourth number पे है हमने search for each सब हेडिंग या जिसको हम पैराग्राफ बोलते हैं, इन जो हमारे AI Tools हैं उनके थ्रू। कौन कौन से हैं जी? पहला है हमारा साई स्पेस, इसके अंदर आप सर्च करेंगे, सर्च इंजन जो है हमारे। दूसरा हमारे पास एलिसिट है, उसके अंदर आप पेपर्स निकालेंगे। फिर आपके पास स्कॉपस भी है, अगर आप यूज़ करना चाहें उसको भी कर लें। तो Review Articles और रिसर्च आर्टिकल्स दोनों के बेस पे आप चलते जाएंगे। एंड देन सर्च कर लिया आपने, फाइंड करने हैं आपने papers exactly which are matching to that sub heading. Paper find करने के बाद आपने हार्पा डॉट ए आई इसको यूज करना है, या आप साई स्पेस डॉट को पायलट भी यूज कर सकते हैं, which is much slower than Harpa, तो मैं हार्पा को प्रेफर करता हूँ। Find papers, use harpa dot A I and then summarize those papers, summarize papers, ठीक है। समराइज करने के बाद उस टेक्स्ट को मोल्ड करना है अपनी प्रेफरेंस के लिए। मोल्ड द टेक्स्ट, जैसे आपको लगता है बेस्ट वैसे आपने मोल्ड करना है ताकि उसमें ह्यूमन टच भी आ जाए, ठीक है, एआई के साथ साथ। And then paste into each, each heading, paste into Google Doc. Final जो आपका पैराग्राफ होगा उसके अंदर गूगल डॉक के अंदर आपने पेस्ट कर देना है, ठीक है। जैसे आप गूगल डॉक में इसे पेस्ट करेंगे आपका Review Article एक शक्ल पकड़ना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि लेआउट आपने सबसे पहले बनाई हुई है। सो आपकी वो एम नहीं टूटने वाला कि आपकी स्टोरी लाइन नहीं टूटने वाली, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, इन सब हेडिंग्स को भी फर्दर सब हेडिंग्स में डिवाइड कर लेते हैं। सो उसका फायदा क्या होता है, आप एग्जैक्टली शॉर्ट शॉर्ट पैराग्राफ लिखते जाते हैं। और पांचवें नंबर पे ये है कि साइटेशंस, साइटेशंस अपने पास सेव रखें ताकि बाद में आपने गूगल डॉक के अंदर से उठा के उसको एंड नोट यूज करके लगाना है, ठीक है। एंड एट द एंड जो आखिर पे आपका जो पैराग्राफ बच जाएगा, सॉरी जो लिखा जाएगा सारा Review Article, दो चीजें ऐड करने के बाद वो फाइनलाइज हो जाएगा। Number six is for example हमारे पास जो आ, आपका सारा कंटेंट आ गया, आपने क्या करना है, टेबल खुद से बनाना है एक, खुद से कोई पचास पेपर सर्च कर लें टॉप के किसी भी सर्च इंजन में। अभी आपको पता चल गया है ना कि रिसर्च आर्टिकल्स कैसे फाइंड आउट करने हैं, आप उनको उठाएं, एक टेबल बना दें उनका, कि ये ये वाला रिसर्च आर्टिकल है, ये इस बात पे डिस्कस कर रहा है, ये इस बात पे कर रहा है और इसकी आउटकम ये है, इसके प्रोज ये हैं, इसके कॉन्स ये हैं। एक टेबल बना दें आप पचास आर्टिकल्स का, तीस आर्टिकल का, बीस आर्टिकल्स का, which is essential in review article. वो आपने मैनुअली बनाना है, उस पर टाइम आपका लगना है, लेकिन search engine will help you to find those articles, right. Table बन गया। एंड पे कैनवा को यूज करके या किसी और फिगर एडिटर सॉफ्टवेयर को यूज करके, जिसमें डायाग्राम्स डॉट आई ओ एक है बड़ा फ्री में सॉफ्टवेयर, इस तरह के सॉफ्टवेयर को यूज करके ऑनलाइन आप फिगर्स बनाएंगे एंड आपका आर्टिकल फिनिश है after writing two more things which is conclusion, future outlook इसके अंदर आ जाना है कंक्लूजन के अंदर, एंड देन आपका एब्स्ट्रैक्ट टाइटल। ये चीजें आपने लिखनी है, आपका पेपर जो है वो फाइनलाइज्ड फॉर्म में आ जाएगा। ठीक है, राइट हो गया। ओके, मैं यहाँ पे स्टॉप करता हूँ।